हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। हम आज आपको इस वीडियो के थ्रू ऑफिस में मोस्टली यूज़ होने वाली एप्लीकेशन एम एस Excel के बारे में बताएंगे कि हम एम एस Excel को किस किस तरीके से ओपन कर सकते हैं और इन केस अगर स्टार्ट मेन्यू में Excel शो नहीं कर रहा है तो हम उसको कहाँ ढूंढ सकते हैं, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। फर्स्ट Excel ओपन करने के लिए फर्स्ट Formula है, आप स्टार्ट की को प्रेस कीजिए। जैसे आप देखेंगे स्टार्ट मेन्यू ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप सिंपली टाइप करना है Excel, E X C E L, Excel type करेंगे तो आपके फ्रंट में दिख जाएगा कि Microsoft Excel 2010। आपका जो भी ऑफिस इंस्टॉल्ड है, अगर आपका 2013 है यहाँ पे तो 13 शो करेगा, अगर आपका 2016 है तो यहाँ आपका 2016 शो करेगा। डिपेंड करता है कि आपका ऑफिस कौन सा इंस्टॉल्ड है। जैसा कि मेरे सिस्टम में 2010 इंस्टॉल्ड है तो अभी यहाँ पे Microsoft Excel 2010 शो कर रहा है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो Excel वर्जन है वो ओपन हो चुका है। नेक्स्ट पॉइंट है, आपको रन कमांड ओपन करना है। रन कमांड को ओपन करने के लिए दो तरीके हैं। आप स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आर यू एन भी लिख सकते हैं। रन क्लिक करेंगे, जैसे टाइप करेंगे तो यहाँ पे रन ऐप आपको शो कर रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है रन कमांड के लिए, आप विंडो की और आर डायरेक्टली कीबोर्ड से प्रेस करेंगे तो ये रन कमांड ओपन हो चुका है। यहाँ टेक्स्ट बार में जो है वहाँ पे आपको सिंपली Excel टाइप करना है और आपको ओके या एंटर प्रेस करना है। देखिए Excel ओपन हो चुका है। हम इसको क्लोज कर देते हैं। थर्ड ऑप्शन है, आप इसको डायरेक्टली एक Excel की फाइल क्रिएट कर सकते हैं और उसको फिर ओपन कर सकते हैं। फाइल क्रिएट करने के लिए आप कहीं पे भी अपने कंप्यूटर में राइट क्लिक प्रेस कीजिए, उसके बाद न्यू पे क्लिक कीजिए और वहाँ पे ढूंढिए Microsoft Excel वर्कशीट। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं Microsoft Excel वर्कशीट आपको नज़र आ रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए। देख ही सकते हैं आप डेस्कटॉप पे Microsoft Excel का एक सीट बन चुका है। इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए Excel ओपन हो चुका है। और थर्ड जो मैं फोर्थ वाला बताने जा रहा हूँ, ये मोस्टली कम यूज़ होता है, लेकिन ये कभी-कभार ही काम आता है। इन केस आप स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप Excel लिखते हैं और यहाँ पे Excel शो नहीं करता है, तो हमको ये Excel कहाँ मिलेगा? आपके ऑफिस ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है सिस्टम में, लेकिन फिर भी नहीं खुल रहा है Microsoft Excel. तो हमें क्या करना है, हमारे सिस्टम को ओपन करना है। इसमें जिसमें हमारा ओ एस इंस्टॉल्ड है या आपका माइक्रोसॉफ्ट जिस ड्राइव में इंस्टॉल्ड है, हमें वो ओपन करना है। मोस्टली ये ऑटो डिफॉल्टली सी ड्राइव में इंस्टॉल्ड होता है, तो हमको सी ड्राइव को ओपन करना है। उसके बाद प्रोग्राम फाइल्स को ओपन करना है और इसके अंदर हमें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का फोल्डर चूज़ करना है।
और इसके अंदर हमें डिपेंड करता है कि आपका ऑफिस कौन सा इंस्टॉल्ड है। मेरा 2010 है, इसीलिए यहाँ पे ऑफिस 14 का फोल्डर है। आप जो जो इंस्टॉल करोगे अलग अलग तो उसका अलग अलग फोल्डर का नाम होगा। तो यहाँ पे मैं ऑफिस 14 को ओपन कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे आप बहुत सारी देखेंगे फाइल्स हैं, है ना, यहाँ मोर देन हंड्रेड फाइल्स है, तो हमें Excel ढूंढना है यहाँ पे। तो इसको दो तरीके हैं, आप यहाँ पे ई एक्स लिखेंगे तो भी आप देखेंगे स्क्रीन पे Excel दिख ही रहा है आपको, है ना। और तीसरा दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे आप इसको स्क्रॉल करके माउस से भी ढूंढ सकते हैं। अदरवाइज़ आप सर्च बार में यहाँ पे जो ऊपर कॉम सर्च बार आ रहा है यहाँ पे आप Excel भी लिख सकते हैं। देखिए हम ढूंढ पा हम ढूंढ के दिखा रहे हैं आपको। देखिए Excel, और इसको हम ढूंढने के लिए, ढूंढने के बाद हमें Excel एक्चुअल में कौन सा है इसके लिए आपको देखना है कि उसका एक्सटेंस पीछे एप्लीकेशन होना चाहिए, टाइप एप्लीकेशन। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे तो Excel ओपन हो चुका है। ये चार तरीके हैं Excel को ओपन करने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.